Hello everyone, आज मैं आप सभी को बादाम के फायदों के बारे में बताऊंगी रोज सुबर खाली पेट बादाम खाना स्वास्त के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है रोज सुबर खाली पेट पांच भीगे बादाम खाने के कई फायदे हो सकते हैं भीगे हुए बादाम के छिलके में टैनिन होता है जो की पोशक तत्तों के आशोशन को रोकता है बादाम को भीगोने के बाद उन पर से छिलका उतारना काफी आसान हो जाता है बादाम पोशक ततों से भरपूर होता है जो आपको दिन भर एनरजी से भरपूर रखता है बादाम खाने से दिमाग बहुत तेज होता है बादाम में धेर सारा पोशक ततों पाये जाता है इसमें प्रोटीन, वशा, विटमीन और मिनेरल्स पर्याप्त मत्र में पाये जाते हैं, जो हमें शरीर के हर रोगों से बचाते हैं. खाने में क्रण्ची और प्रोटीन से भरपूर बादाम में फाइबर और ओमेगा थ्री होता है। टेस्ट के साथ हेल्दी गुणों से भरपूर बहुत लोगों का मन पसंद ड्राइफ रूट है। सूखे बादाम के मुकाबले भीगे हुए बादाम ज्यादा हेल्दी होते हैं, क्योंकि यह खाने में ज्यादा मुलायन और पचाने में आसान होते हैं। सूखे हुए बादाम के मुकाबले भीगे हुए बादाम एंजाइम डिलीज करने में मदद करते हैं जो की पाचन क्रिया के लिए अच्छे होते हैं बादाम सबसे हेल्दी मीड मिल स्नैक्स होते हैं, बादाम के अंदर मोनो सैचुरेटेड फैट मजूद होते हैं जो की भूख पर रोक लगाते हैं बादाम की सेवन से वजन को भी नियंतरित किया जा सकता है भीगे हुए बादाम खाने से दिल हेल्दी रहता है और खराब कलोस्ट्रॉल में राहत मिलती है भीगे हुए बादाम में बिटमिन E एक एंटी आक्सिडेंट के तोर पे काम करता है बादाम में मौजूद यह तत्व उम्र और सूजन को रोकता है जोकि फ्री रेडिकल से होता है बादाम खाने से मस्तिस्क मजबूत होता है भीगा हुआ बादाम खाने से याद रखने की छमता कई गुना बढ़ जाती है भीगे हुए बादाम में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है जो ब्रेन फूट कहलाता है ओमेगा 3 फैटी एसिड मस्तिस्क की खुराग की तरह काम करता है इसलिए अगर आपको दिमागी ताकत बढ़ानी है तो रोजाना भीगा हुआ बादाम खाने की आदत डालने चाहिए भीगे हुए बादाम मानस्पेसियों की सेहत के लिए भी जरूरी है सुखे और रोश्ट किये हुए बादाम के मुकाबले भीगे हुए बादाम में प्रोटीन का अस्तर जादा होता है प्रोटीन नई कोशिकाओं के निर्मानक में मददगार होता है जिसे मानस्पेसियों मजबूत होती है भीगे हुए बादाम में एंटी आक्सिडेंट्स की अत्यधिक मात्रा होती है इसलिए इसे खाने से बढ़ती उम्र का असर आपकी तवचा और सेहत पर नहीं दिखेगा इसमें उच अस्तर का फाइवर होता है जो पेट की पाचन क्रिया में मददगार होता है इसमें फासफोरस होता है इसलिए इसे खाने से दान्त मलबूत होते हैं और दादों के साथ साथ मसूरों की समस्य भी खत्म हो जाती है बादाम खाने से सरीर में रोग प्रतिरोधक छंता बढ़ती है इससे सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, आदी, छोटी, मोटी बिमारियों का असर सरीर पर जल्दी नहीं होता है आई होप कि आप सभी को बादाम के बारे में दी गई जानकारी अच्छी लगेगी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें चैनल पर आज पहली बार विजट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर जो आप सभी को वीडियो अच्छी लगती है आप सभी को फाइदा होता है तो फैमली एंड फ्रेंट सर्कल में सेयर करें तो चलिए आज के लिए इतना ही फिर मिलती हूँ एक न्यू वीडियो के साथ